दोस्तों, चीन का इतिहास बहुत पुराना है। यह अभी विश्व का सबसे ज्यादा आबादी वाला देश है। साथ ही यह क्षेत्रफल के हिसाब से रूस, Canada और America के बाद दुनिया का चौथा सबसे बड़ा देश है। और दोस्तों, electronics में शायद ही कोई ऐसा आइटम हो जो चीन में ना बनता हो। लेकिन चीन के बारे में कुछ ऐसी मजेदार बातें हैं जिससे शायद ही कभी आप वाकिफ हुए होंगे। चीन में एक ऐसी वेबसाइट है जहां गर्लफ्रेंड उधार पर मिलती है और जिसका रेट हफ्ते का 2000 रुपए से भी कम है। तो चलिए जानते हैं चीन के बारे में कुछ रोचक बातें। ज्यादा जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। और ऐसी ही मजेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। दोस्तों, चीन की जनसंख्या में से 92% लोग चीनी भाषा बोलते हैं। चीनी भाषा को 7 परिवार में बांटा गया है। चीन में खुदकुशी की घटना इतनी होती है कि आपको नदी में से डेड बॉडी निकालने के लिए भी नौकरी मिल सकती है। दोस्तों, America की इतनी आबादी नहीं है जितने चीन में सेलफोन है। और चीन में जब सैनिकों की ट्रेनिंग दी जाती है तो उनकी यूनिफॉर्म की कॉलर पे पिन लगा दी जाती है ताकि वे अपनी गर्दन ऊपर ही रख सकें। 2010 में चीन के शंघाई सिटी में 100 किलोमीटर लंबा ट्रैफिक जाम लगा था। यह जाम 12 दिनों तक रहा। और दोस्तों, चीन में हर 30 सेकंड में एक ऐसा बच्चा जन्म लेता है जो जन्मजात दोष से प्रभावित होता है। और चीन में अमीर लोग अपने बदले दूसरों को भी जेल भेज सकते हैं। है ना कमाल की बात। अंग्रेजी बोलने वाले लोग America से भी ज्यादा चीन में हैं। अगर आपको दुनिया के किसी भी कोने में जॉइंट पांडा नजर आए तो आंख मूंद कर यकीन कर लेना कि इस पर चीन का अधिकार है। चीन ने इस प्रजाति को लीज पर लिया है। इसके बच्चों पर भी china का ही हक होगा। दोस्तों, चीन में ही 1400 साल पहले दुनिया की पहली पेपर करेंसी बनाई गई थी। और चीन में एक लड़के ने सिर्फ आईपैड खरीदने के लिए अपनी किडनी बेच दी थी। दोस्तों, अगर आप हॉट एयर बलून से धरती को देखने निकलोगे तो चीन का युगांशो शहर सबसे खूबसूरत नजर आएगा। चीन में वर्ष 2009 से ही फेसबुक, ट्विटर और the New York time बंद है। फिर भी चीन में 10 करोड़ फेसबुक यूजर्स हैं। चीन में इंटरनेट की लत से परेशान लोगों के लिए कैंप भी लगाए गए हैं। और चीन दुनिया का वो देश है जहां सबसे ज्यादा पत्रकार और इंटरनेट इस्तेमाल करने वाले लोग जेल में बंद हैं। सेक्स टॉय बेचने में चीन नंबर 1 पर आता है। क्या आपको पता है चीन में एक शख्स ने अपनी पत्नी पर सिर्फ इसलिए केस कर दिया क्योंकि वो बदसूरत थी और उसने केस जीत भी लिया। पति का दावा था कि पत्नी की बदसूरती के कारण उसके बच्चे भी बदसूरत हो गए। दरअसल शादी से पहले उस शख्स की पत्नी ने अपनी प्लास्टिक सर्जरी कराई थी। दोस्तों, बीजिंग की हवा इतनी प्रदूषित है कि यहाँ सांस लेने से होने वाला नुकसान दिन में 21 सिगरेट पीने के बराबर है। विश्व के 29% वायु प्रदूषण का कारण चीन है। दोस्तों, पेड़ काटने में भी चीन कम नहीं है। चीन में हर साल 45 बिलियन चॉपस्टिक इस्तेमाल की जाती हैं।
इसके लिए हर साल तकरीबन 2 करोड़ पेड़ काट दिए जाते हैं। दोस्तों, 2011 से 2013 के बीच चीन में इतने सीमेंट का इस्तेमाल किया गया था जितना America ने पूरी 20वीं सदी में नहीं किया। और दुनिया का सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल चीन में है, पर यह 2005 तक 99% खाली था। दोस्तों, चीन में ज़्यादातर लोगों का पसंदीदा शौक टिकट कलेक्शन करना है और चीन के लोग गर्म और स्पाइसी फूड के दीवाने होते हैं। चीन में एक ऐसी वेबसाइट है जहां गर्लफ्रेंड उधार पर मिलती है और जिसका चार्ज एक हफ्ते का 2000 से भी कम है। और दुनिया में जितने सुअर हैं उसके आधे अकेले चीन में हैं। दोस्तों, चीन में स्वादिष्ट भोजन के नाम पर हर साल 40 लाख बिल्लियां खाई जाती हैं और चीन के लोग हर सेकंड में 50,000 सिगरेट पी जाते हैं। दोस्तों, आज भी चीन में 3 करोड़ से ज़्यादा लोग गुफाओं जैसे घरों में रहते हैं। चीन में ऐसी कई ऊंची इमारतें हैं जो वीरान पड़ी हैं, उनमें कोई नहीं रहता, फिर भी वहां नई बिल्डिंगें बनाने का काम जोर शोर से चालू है। चीन का लक्ष्य है कि अगले 20 साल तक हर साल 20 शहर बनाए जाएंगे। हालांकि उन शहरों को बसाने की कोई प्लानिंग नहीं है। यही वजह है कि वहां के कई शहरों को घोस्ट सिटी भी कहा जाता है। दोस्तों, आप चीन के शंघाई शहर में लाल कार नहीं रख सकते, ऐसा करना वहां गैर कानूनी है। और शाम 7 बजे के समय ज्यादातर चीनी लोग एक ही टेलीविजन चैनल को देख रहे होते हैं। दोस्तों, चीन की जनसंख्या कभी कम नहीं हो सकती क्योंकि यहाँ के लोग जल्दी उम्र में ही बच्चे पैदा कर लेते हैं, जिसके कारण यहाँ रिप्रोडक्शन पावर काफी अच्छी है। दोस्तों, china के पास विश्व का सबसे प्राचीन कैलेंडर है। लूनर कैलेंडर की उत्पत्ति 2600 BC में हुई थी और तब उसमें 12 राशि के चक्र चिन्ह थे। इसे पूरा करने में तकरीबन 60 साल तक का समय लगा था। और दोस्तों, नकली चीजें बनाने में चीन इतना आगे निकल चुका है कि इसने चावल भी नकली बना लिए हैं। चीन में बने इन नकली चावलों को प्लास्टिक राइस भी कहा जाता है और ये चावल शकरकंद, आलू और सिंथेटिक रेजिन को मिलाकर बनाए जाते हैं। चीन में शहद भी नकली बनाकर बेचा जाता है और यह 1 किलो नकली शहद मात्र 100 रुपये में तैयार हो जाता है। फिर बाद में इसे मार्केट में 600 रुपये प्रति किलो के हिसाब से बेचा जाता है। दोस्तों, 1973 में चीन ने 1 करोड़ महिलाओं को पॉपुलेशन बूस्ट करने के लिए America को देने का प्रस्ताव रखा था, जिसे America ने ठुकरा दिया था। दोस्तों, चीन के कुछ हिस्सों में सुबह 10 बजे सूर्योदय होता है। तो दोस्तों, ये थे china के कुछ अमेजिंग फैक्ट्स। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। आपके एक लाइक और शेयर से हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि हम ऐसी और बेहतरीन वीडियो बना सकें। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें।